परम प्रेमय श्री श्री ठाकुर मोर जगत जननी श्री श्री लक्ष्मी माँ, परम पूज्यपाद श्री श्री बड़दा, परम पूज्यपाद श्री श्री दादा, आज का भरोसा आचार्य देव ठाकुर परिवार का सभी समस्त का चरण में मेरा अनंत कटि प्रणाम। मैं आज आप लोगों के सामने आलोचना करूँगा। नीति वाणी संख्या 101 में ठाकुर जी कहते हैं कि पुरुष और नारी के विवाह में कम आयु के अंतर से जीवन बहुत दह तक जल्दी क्षय होने का संभावना बहुत अधिक रहता है। आयु कम आयु मगर जो अंतर पुरुष से और स्त्री का अंतर बहुत कम रहता है, वो ज़्यादा जल्दी टिक नहीं रहता है, क्योंकि वो यदि भी रहता है तो उनका अंदर जो बहुत खराब प्रभाव आता है। इस तरह के विवाह में नारी के पुरुष के प्रति श्रद्धा नहीं आती है, एक दूसरे को बहुत कम ही आकर्षित कर पाते हैं। शादी के उपरांत ही जीवन में तू तू मैं मैं शुरू हो जाता है। एक दूसरे के समझने के कोशिश भी बहुत कम ही किया जाता है। बातों बातों में तनाव पैदा होता है, जिससे दोनों के जीवन में विकृतियाँ आने लगती है और धीरे धीरे अल्पायु हो जाते हैं। मानसिक रूप से इतना दुर्बल हो जाते हैं कि मृत्यु को स्वार्थ करने के सिवा दूसरा रास्ता नहीं रहता है। बातों बातों में मरने की बातें कहने लग जाते हैं। एक दूसरे को सहने की भी क्षमता कितनी देखी नहीं जाती है। वो किसी को मानते ही नहीं है। एक स्त्री एक स्वामी को देवता कभी नहीं मानता है, क्योंकि एज का सामंजस्य में ये सब पैदा होता है। अवसाद से जीवन क्षय अर्थात बर्बाद होने लग जाता है। हम उम्र में कम उम्र में शादी करने से और भी समस्या बढ़ जाती है, तलाक देने की नौबत आ जाती है। ये चीज़ कितने घरों में देखा गया है और देख जाती भी है। उसी जगह विवाह में पुरुष और नारी का बीच पंद्रह से बीस वर्ष का जब अंतर रहता है तो नारी पुरुष को श्रद्धा पाती है और श्रद्धा करती है। तो जो पति जो पंद्रह से बीस तक आयु डिफरेंस रहता है, आजकल के समाज इसको एक्सेप्ट नहीं करता है, बोलता है एक बाप और बेटी का शादी। मगर श्री ठाकुर जी ने बोला है पंद्रह और बीस के अंदर यदि डिफरेंस रहता है तो क्या बेनिफिट होता है।
एक नारी और पुरुष में, और कैसे एक संसार होता है इसके बारे में ठाकुर जी क्या बोले हैं, देख सुनिए। पुरुष भी नारी को हर तरह से सुख करने की चेष्टा करती है। एक दूसरे में मैत्र भाव पैदा होता है। यहाँ नारी अपने स्वामी में गुरु, माता पिता, मित्र और शुभ चिंतक को शुभ चिंतक को देख पाती है। स्वामी को देवता के रूप में देखती है। जब नारी इस प्रकार प्रसन्न रहती है, वो जीवन शांतिपूर्ण पुरुष में संक्रमित होकर क्षय होने से बचाते हैं और दीर्घ जीवन, स्वस्थ जीवन दोनों के प्राप्त होता है। दोनों का जीवन सुख, शांति और वैभव का प्राप्त करता है। ऐसे पुरुष नारी उत्तम पुत्र पुत्री का माता पिता बन पाते हैं, जो दोनों के जीवन को सार्थक करता है और आदर्श माता पिता के रूप में एक दिन जाने जाते हैं। ऐसे नारी दूसरे नारी के लिए प्रेरणा का स्रोत बन पाती हैं। इन दोनों के जीवन से कोई लोग को व बहुत लोगों को सुंदर शिक्षा प्राप्त होता है। इसीलिए ठाकुर जी नारियों से कहते हैं, क्या ऐसे स्वामी तुम वरण नहीं करो व नहीं चाहो जो उनका चाली चलन आचार व्यवहार ठीक नहीं है। तो ये जो विवाह का जो सिस्टम ठाकुर जी ने बताए हुए हैं, विवाह से पहले बहुत सारे आदमी बहुत कुछ जांच नहीं करते हैं। जातक यदि मिल गया तो वो शादी कर देते हैं। तो जातक तो बहुत सारे लड़की के साथ भी मिल सकता है, मगर ये चीज़ बहुत इम्पोर्टेंस है, जो आयु का डिफरेंस। इसमें एक पार्ट है, छोटा सा पार्ट है। एक नारी और पुरुष का विवाह से पहले तो बहुत सारे चीज़ देखा जाता है, परंतु आयु भी देखना चाहिए। पाँच साल, आठ साल या चार साल डिफरेंस में शादी कर देते हैं। ये भी क्या होता है, उनका दोनों का प्रेम भाव सृष्टि नहीं होता है। जो एक यदि ज़्यादा आयु डिफरेंस रहेगा, स्वामी और स्त्री का अंदर प्रेम भाव सृष्टि होता है, और प्रेम भाव जब सृष्टि होता है तब जाकर ये एक देवता, स्वामी को देवता एक नारी मानता है। और जब दोनों का आयु समांतर हो जाता है तब दोनों का अंदर एक दोस्त की तरह, या दोस्त भी नहीं हो रहता है, एक समान आयु के तरह रहने के बाद दोनों समान बुद्धि संपन्न होने के वजह से वो दोनों को अंदर टकराव आ जाता है। तो नारी बोलता है मैं ज़्यादा ज्ञानी हूँ, पुरुष बोलता है मैं ज़्यादा ज्ञानी हूँ। तो ये ज्ञानी के अंदर अंदर टकराव जो आता है, धीरे धीरे उनका अंदर एक खराब प्रवेश सृष्टि होता है और उसमें तनाव आता है। तनाव आने के बाद तू तू मैं मैं सृष्टि होता है, उसके बाद डाइवर्स हो जाता है। तो ये चीज जो ठाकुर जो बोले हैं, इसमें आप देखिए जितना भी डिफरेंस होता है जो भी नारी और पुरुष के अंदर, आप देखिए उनको रिसर्च कीजिए इस मार्केट में, देखिएगा इस समाज में कितना सुख और शांति में है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंस है विवाह के अंदर, ये भी आप लोग देखने की कोशिश कीजिए। तो जो भी है आज जो आलोचना यदि अच्छा लगा तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं नया नया बात आप लोगों के लिए लाना चाहता हूँ। वंदे पुरुषोत्तम, जय गुरु।